देखे आपके सामने यहाँ पे नाम लिखा हुवा मन पसंद बेवरेज़ लिमिटेड अचानक से स्टॉक अपने जो 52 वीक लो बनाया था 60 के करीब 59.65 और इसका जो हाई था 458 मतलब सीधे अपने टॉप से धलाम से गिर गया था मैं मैं एक न्यूज आई थी और हम कि न्यूज क्या थी जिसकी वज़े से शेर का प्राइस सीधे आसमान से जमी पर आ गया था अब देखिए आज 12 मार्च है एक बच के चार मिनिट है और आज का भाव है 170 रूपया 35 पैसे चल रहा है BSC पे और पहले हम न्यूज बता दें कि क्यों इतने हाई से नीचे लो प पत्र दे दिया था ये कहते हुए beverages a few days before the declaration of annual results. Annual results declare करने से पहले ही कि triggering a sharp fall in the share price and deeping in the mystery about the sudden departure. People close to the situation said that Deloitte's move was triggered by the lack of cooperation जो उनका आरोग था कि company की जो promoters है वो proper जो है cooperation नहीं कर रहे हैं from one person sharing with the auditors crucial data मतलब जो महत्यपूर्ण data है कि किस प्रकार से capital expenditure है and revenue आ रहा है तो proper वो हमें सहयोग नहीं कर रहे हैं the auditors were seeking these details for the last for at least a month है एक महीने से वो मांग रहे थे कि हमें तो पूरे details तो जो final results आएगा and well उसमें हम शो करें पर इस वज़े से ऐसा उनका एक return और ओर दायर किया गया था as per यहाँ पर यहाँ पर news जैसे की है but those were never provided documents supporting the cost and revenues and capital expenditure which as per the regulation are required to be submitted to the auditors were not shared said a person with direct knowledge of the matter तो जो उनके CA थे charter accountant उनसे details मांग रहे थे जो important documents या फिर details मांग रहे थे उनको नहीं दिया गया इस वज़े से उन्होंने इनकी audit company को इनके मनपसंद beverages को छोड़ कर चले गया इस वज़े से इस news के आने से इनका जो 52 week high था वहां से सिधे आके low pay इतना bottom बनाया इतना जादा जिन लोगों का पैसा लगा रहोगा इस company का पूरा share जो है टूट गया था देकि बाकी और company में कोई दिक्कत नहीं है इनके products जो है अब देख लिए यहां पे देख लेते हैं हम लोग की industry FMCG से market cap है 1349 करोड की small cap company और P है 12.13 की industry P है 5396 की dividend yield है 0.48% debt equity है ना के बराबर 0.07 return on equity है 7.58% price to book है 0.92 net sales में 163 की बढ़ात है और net profit में पिछले साल के मुखा अबले quarter results December 2018 जो के जो आए है उसमें net profit में 9.84 क्रोड यानि 10 क्रोड के आसपास के downside दिखा रहा है अभी के तो चलिए अभी financial trend देखे फ्लाइट है और returns तो आप देखी चुके हैं क्योंकि इतना बुरी तरह गिरा था तो Harley में अभी इनका जो listed company मेरे खाल से इसके पहले नह तो यहां पर 3 साल में 46% का negative, 2 साल में 66% का negative, 1 साल में 89% का negative, ये till date मतलब जनवरी से 31% का बढ़ा रिटर्न है और 6 मथ में 16% का negative, 3 महीने में 24% का negative, 1 मांथ में 44%, sorry, 3 महीने में 24% का positive, बहुत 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 बहुतरी, 1 में 44% की बढ़ात, की जपरदास्त, 1 week में 35% की उच् वन डे 13% के आसपा सारे 13% के, मतलब यह भागना शुरू कर दिया है, अब चूखी क्या है इनके जो प्रोडक्स है, प्रोडक्स में जो इनकी कम्पनी जैसे अपरिला हो गया, फ्रूत सप्प हो गया, इनके बहुत सारे ब्रांच है, मैंगो सीफ हो गया, इंडिया के मतलब य इसी कंपनी बनाने वाली है जो ORS, Seasonal, Energy Drink बहुत सारे प्रोटक्ट्स इसके बनने हैं और यह लोग अपनी अपनी फैक्टरी धीरेन सिंग जो इसके ओनर है उन्होंने जो बनारस के रहने वाले और बोदरा गुजरात में आके वो जॉब करते थे उसके बाद उन्होंने कमपनी फार्म की और दिरे दिरे वहां पे फैक्टरी डाली वहां से फिर उन्होंने यूपी में भी डाली तो और भी एक्सपैंड कर रहे हैं अपने कमपनी को और ब्रांचेस और भी अलग-अलग जगह पर तो इस वज़े से इनका प्रोड़क्त बहुत ही बड़े हैं आप गर्मी के दिनों में इनकी बहुत डिमांड होती है और जो इनके डिस्टिब्यूटर से वह हैं जो छोटे-छोटे गाहों से लेके चोटे-छोटे शहरों से लेके बड़े शहर मैं इनका इंटर्वी भी देखा अच्छा जो इन पर करजा है तो करजा भी इन्होंने अपने इंटर्वी बोला था कि जो हमने FD अपना रखा हुए उसी का overdraft से हमने करजा उठाया था तो इन पर करजा वह ऐसा है कि किसे से बहुत सारा ले रख और बहुत नॉमनल ही करज है कि कितना है देखिए बोरोविंग है थोड़ा सा बढ़ा हुए क्योंकि अपना ये फैक्टरी सेट अप कर रहे है एक्स्पैंड कर रहे है तो यहाँ पे 95.40 याने 95 क्रोड के आसपास इन पर करजा है जो कि इनका कहना है कि हमने FD से overdraft किया हुए इनिवेज शियर होल्ड 233 मतलब इननों 0.05% इंक्रीज किया है जो कि बहुत ही अच्छी बात है प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग जो इंक्रीज कर रहे हुए यहाँ पे एक भी शियर इनका गिरिवी नहीं है mutual funds की 5 schemes में 11% की holding बनाए रखे हुए FIIs 19 है और 8.76% की holding है और इंडिविजुल से 13.25% की तो मुझे लगता है कि अभी यह लोग बने हुए है थोड़ी-थोड़ी से कि FIIs ने decrease की है mutual funds ने थोड़ा से यहाँ पे decrease हुए है तो यह जो इंडिया की एक तरीके से आप कह सकते हैं Coca-Cola या Pepsi जैसी बनाने वाली बड़ी company है आने वाले भविश में मुझे ऐसा लगता है कि इसमें बहुत बड़ा कुछ ऐसा जटका नहीं था हाला कि जैटका तो बहुत बड़ा था सदमे वाली बात ही थी या सीधे साड़े 400 से सीधे 100 रुपए पर आ जाना तो बहुत बड़ा सदमा था तो ऐसे कुछ निउसे आने से बड़ बड़े दिग्गर शेयरों के जो है कंपणियों के शेयर टूट जाते हैं लेकिन हम अगर लांग टर परपर से देखें और कंपणी का जो मैनेजमेंटर जो फंडामेंटर जो हमने इंट्रव्यू सुने उनकी जो सफाई दी उन्होंने और तो उसमें ऐसा कुछ मुझे लगा नहीं खास एक निउस के वज़े से कई निउस ऐसे आ जाती है अब हम लाली जी किसी प्रोड़क्ट पर किसी कंपनी पर शेयर प्राइस पर भी नहीं मिल पाया लेकिन जिस हसाब से उन्होंने आरोप लगा के छोड़ के चले गए उससे बुरी निउस की वज़े से इनके शेयर के प्राइस धालाम से निचे गर गया था तो ऐसे में अब क्या करें ऐसे मेरा ऐसा मानना है देखी दोस्तों मैं आप से जनरली डिस अच्छे हैं सनेदेवल इनके ब्राण्डम बेश्टर हैं और तापसी पन्नु इनके ब्राण्डम बेश्टर टीवी के आट साते हैं गर्मी में इनका माल दबा के भिखता है मतलब हरा आदमी इनके fruit juice energy drinks food sip सब पीता है डिस्टिब्यूटर इनके बहुत अच्छे तो आने आने वाले सनम जिस प्रकार से इनका company का expand कर रहे हैं आने वाले पूरे भारत में market में अपना कपजा करने वाले हैं call drinks में तो no doubt दुखी हमारे देश की company, desi company है और काफी अच्छे अच्छे products हैं तो मैं थोड़ा सा इसमें भविश्य को लेके कि जैसे कि 4-5 साल, 10 साल क्या मैंनेजमेंट थोड़े दिन के लिए कभी-कभी चीज़ें गवर हो जाती हैं और solve हो जाती हैं अगर बहुत major problem नहीं कि company बहुत करजे में है और do भी जा रहे हैं, interest नहीं पेकर पारी वैसी कोई बात नहीं है, products भी इनके बहुत अच्छे है, ऐसा भी नहीं कि products खराब बना कि कोई हीरा, कोई स्टार, कोई सितारा आसमान से टूट के जमी पे गिर गया है, किसी कारवमस तो अगर हमारे पास थोड़े सी पैसे हैं, पूरे पूरा पैसा नहीं है, माली जी हम तो 10 लाख लगाना है, तो क्यों नहीं हम एक लाख रुपए की product खरीद के रख लें, जब कमपनियां, इनकी सारी factories काम करना, products के डिमांद जादा बढ़ जाएगी, तो net sales बढ़ेगी, profit बढ़ेगा, share price बढ़ेगी, अब जो इसका correction था, जो इसकी negative ख़बरें दे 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 समाप्त हो गई हैं, अब यह आगे की और बढ़ रहा है, तो long term के purpose से देखिए, आप अपने experts से भी सलाह लें कि क्या करना चाहिए, ऐसे situation में, कौन से multi-wagger हो सकते हैं, अगर यह आपको sector पसंद है, FMCG का, खाने पीने का, है ना, drink का, जो बच्चे-बच्चे पीते हैं, तो आप कुछ stocks खरीद के रख सकते हैं, यह मेरा ऐसा मानना है, आकी जैसी है आपकी मर्जी, औ मैंने उस समय पर नहीं लिया था, लेकिन मेरी sympathy उन लोगों के साथ, जिन्होंने 400 या क्या सपास लिया होगा, तो मुझे लगता है कि अगर उनके shares अभी पढ़े है, quantity as it is है, अगर उनके long term purpose रहा है, तो थोड़ा सा hold करें, क्योंकि बेचना भी ठीक नहीं है, अगर average करना अब यह और buying कर सकते हैं, तो यह रच कर लें, तो ऐसा कर सकते हैं, उस तो मुझे लगता है कि आप लोगों को वीडियो जरूर पसंद आया होगा, ऐसी आप हमारे वीडियो देखते रहें, और अगर आपने हमारा चैनल सस्क्राइब है कि तो जरूर कर लेजे, थैंक्यू थे बाज़ झायो ।